आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, तो यहाँ पे क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, यहाँ पे हमें लिखना है एक relation for force F vector जो कि एक्ट कर रहा है चार्ज carrierq पे, जो कि मूव कर रहा है with velocity vector v vector, ठीक है, through a magnetic field B vector. अब इस रिलेशन को यूज करके हमें डिड्यूस करना है condition under which the force क्या होगा हमारा, मैक्सिमम कब होगा, minimum कब होगा, ठीक है, ये डिड्यूस करना है। इसके बाद फिर under what condition will it move in circular path and helical path, ठीक है। तो देखिए हमारा uh, मान लीजिए एक चार्ज है, ठीक है, और चार्ज का क्या है वैल्यू क्यू है, और ये मूव कर विथ वेलोसिटी वी वेक्टर, और मान लीजिए यहाँ पे कुछ magnetic field यहाँ पे बी हो जाता है, ठीक है, कुछ एंगल पे। तो जो फोर्स लगता है इस पे वो क्या होता है हमारा, फोर्स होता है हमारा आ, ये वेक्टर फॉर्म में, तो फोर्स होता है F vector is equal to Q V vector cross of B vector, ठीक है, ये होता है। तो यानी यहाँ पे हमें क्रॉस करना पड़ेगा, ठीक है, तो वी क्रॉस बी जब करते हैं तो ये क्या होगा, यहाँ पे इनटू द प्लेन हो जाएगा कुछ ऐसा, तो ये हो जाएगा हमारा फोर्स, magnetic force, ठीक है, ये हमारा होता है रिलेशन। अब इसे यूज़ करना हमें और यहाँ पे पता करना है कि मैक्सिमम कब होगा, minimum कब होगा, ठीक है। तो पहले देखते हैं मैक्सिमम कब होगा। तो जो एफ होता है एफ बी, इसका मैग्नीट्यूड क्या होता है हमारा, Q V vector cross B vector का मॉड, ठीक है, ये होता है। तो ये क्या होगा हमारा Q V B sine theta mod, ठीक है। अब हमारा यहाँ पे एज्यूम करते हैं कि हमारा ये वी का जो मॉड होता है पॉजिटिव है, ठीक है, ये तीनों पॉजिटिव है, तो क्यू वी बी हो जाता है हमारा, और ये होता है मॉड ऑफ साइन थीटा, ठीक है, ये होता है हमारा फोर्स। तो ये फोर्स जो हमारा है ये मैक्सिमम कब होगा, जब हमारा साइन थीटा मैक्सिमम होगा, मतलब कि एफ बी मैक्सिमम तब होगा, ठीक है, जब ये क्या होगा Q V B mod of sine theta maximum होगा, ठीक है। और ये तो हमारा क्या है यहाँ पे कांस्टेंट है, ठीक है, ये हमारा कांस्टेंट है यहाँ पे, तो ये चेंज कर सकता है हमारा साइन थीटा, ये मैक्सिमम क्या हो सकता है, ये इसका मॉड है, तो यानी कि ये हो सकता है हमारा जीरो से वन तक, ठीक है। तो इसका मैक्सिमम वैल्यू क्या है हमारा वन है, ठीक है, तो ये मैक्सिमम वन हो सकता है, यानी कि mod of sine theta one, जो कि कब होता है हमारा theta is equal to ninety degree पे। इसका मतलब ये हुआ हमारा जो वेलोसिटी और magnetic field में एंगल होना चाहिए नाइन्टी डिग्री, मतलब वी हमारा ये है तो magnetic field होना चाहिए इसके नाइन्टी डिग्री एंगल पे, ठीक है, या तो नीचे या तो ऊपर, ठीक है, कोई भी डायरेक्शन में यहाँ पे बस नाइन्टी डिग्री होना चाहिए इसके बीच में एंगल, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा एफ बी मैक्स क्या होगा हमारा, मैक्स होगा हमारा क्यू वी बी, ठीक है। और minimum क्या होगा, अब देखिए यहाँ पे इसका जो minimum वैल्यू इसका क्या है यहाँ पे ज़ीरो है, ठीक है। तो एफ बी का minimum क्या होगा, एफ बी जो हमारा minimum होगा जब हमारा जो मॉड साइन थीटा है, ठीक है, ये क्या हो जाए, ज़ीरो हो जाए, तो ये क्या हो जाएगा हमारा ज़ीरो हो जाएगा। और ज़ीरो कब होता है, जब हमारा साइन थीटा ज़ीरो हो जाए, यानी कि थीटा हमारा ज़ीरो हो या तो पाई, ठीक है। इन दो केसेस में यहाँ पे क्या होगा हमारा जो फोर्स होता है वो minimum हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पूछा जा रहा है कि under what condition will it move in circular path and helical path. देखिए circular path में कब मूव करता है, कोई भी पार्टिकल सर्कुलर में कब मूव करता है, जब हमारा जो वेलोसिटी होता है, ठीक है, वो फोर्स के परपेंडिकुलर हो, मतलब कि यहाँ पे अगर वेलोसिटी है इस पार्टिकल का तो फोर्स इसके परपेंडिकुलर होना चाहिए, ठीक है, 90 डिग्री पे, तो हम ये सर्कल में मूव करेगा, ठीक है। तो यानी कि यहाँ पे सर्कल में तब मूव करेगा, ठीक है, circular path में, जब फोर्स और यहाँ वेलोसिटी में 90 डिग्री एंगल हो। अगर यहाँ पे दिया हुआ है कि ये हमारा वेलोसिटी वेक्टर है, ठीक है, और ये हमारा यहाँ पे magnetic field बी है, एंगल बीच में मान लेते हैं यहाँ पे थीटा, ठीक है। तो यहाँ वेलोसिटी का दो कंपोनेंट होगा, एक क्या होगा, एक होगा v cos theta, ठीक है, और दूसरा होगा हमारा v sin of theta, ठीक है। तो फोर्स जो होता है हमारा यहाँ पे magnetic field का, वो क्या होगा हमारा F is equal to Q V sine theta into B, ठीक है, ये फोर्स होगा। और ये फोर्स का डायरेक्शन क्या होगा यहाँ पे देखिए, मान लेते हैं कि हमारा एक्सिस है, ठीक है, तो हमारा ये एक्स एक्सिस है, ठीक है, ये हमारा मान लेते हैं ऐसा कुछ, ये एक्स एक्सिस है और ये मान लेते हैं हमारा वाई एक्सिस, ठीक है, और जेड एज्यूम करते हैं हम आ, कुछ ऐसा जेड एज्यूम कर लेते हैं, ठीक है। तो फोर्स जो होगा हमारा यहाँ पे क्या होगा, वी क्रॉस बी क्या लॉन्ग होगा, यानी कि v sine theta cross B, ठीक है, जो क्रॉस करते हैं इसका तो ये होता है इनटू द प्लेन, कुछ ऐसा, तो उस डायरेक्शन में फोर्स होगा इनटू द प्लेन, ठीक है, यानी कि पार्टिकल पे फोर्स लगेगा अंदर की ओर। देखिए इसे ऑब्जर्व करते हैं इस डायग्राम को, तो ये मतलब कुछ ऐसा होता है, आ, हमारा ये एक्सिस है, ये हमारा वाई एक्सिस है, ये हमारा पॉजिटिव जेड, ठीक है, और एक्स एक्सिस हमारा क्या है यहाँ पे आउट ऑफ द प्लेन है। तो पार्टिकल पे फोर्स लग रहा है अलॉन्ग माइनस जेड, ठीक है, मैग्नेटिक फोर्स, और वेलोसिटी का है यहाँ पे परपेंडिकुलर v sine theta, और दूसरा out of the plane v cos theta है। तो इसके कारण क्या होगा, इस फोर्स के कारण ये मूव करेगा सर्कल में, क्योंकि क्योंकि ये फोर्स जो होता है हमारा, हमारा वो हमेशा परपेंडिकुलर होता है, ठीक है, क्योंकि अगर मान लेते हैं कि v sin theta जो यहाँ पे हमारा है, ठीक है, इसी ये जो वेलोसिटी यहाँ पे ये फोर्स हमारा है ये इसके परपेंडिकुलर है, ठीक है। मैग्नेटिक फोर्स जो होता है हमेशा v वेलोसिटी और magnetic field के परपेंडिकुलर होता है, ठीक है, यानी कि जो वेलोसिटी हमारे ये है इसके हमेशा परपेंडिकुलर होगा, तो यानी ये सर्कल में मूव करेगा। अब सर्कल में मूव कर रहा है प्लस इसका वेलोसिटी जो है आउट ऑफ द प्लेन है, तो पाथ जो होगा इसका कुछ ऐसा होगा, मतलब ये हमारा अगर एक्सिस है, ठीक है, अगर ड्रॉ करते हैं यहाँ पे, ये हमारा अगर एक्सिस है तो जो पार्टिकल है वो मूव कर रहा है कुछ ऐसा, ठीक है, देखिए यहाँ पे टच कर रहा है हमारा एक्स एक्सिस को, ठीक है, और ये आगे बढ़ते आ रहा है, ठीक है। तो ये जो हमारा डिस्टेंस होता है, ठीक है, ये जो डिस्टेंस है इसे बोलते हैं पिच, ठीक है, ये होता है पिच। और पिच जो होता है हमारा, पिच का वैल्यू क्या होता है, velocity along x into time पे टी, ठीक है। टाइम पे टी क्या हमारा, जब ये पार्टिकल यहाँ से स्टार्ट करके ट्रैवल करके पूरा यहाँ से यहाँ तक वापस यहाँ पहुँच जाए, ठीक है। तो वेलोसिटी अलॉन्ग एक्स क्या है यहाँ पे, वी कॉस ऑफ थीटा, ठीक है। तो पिच हमारा जीरो कब होगा, पिच जो होता है हमारा वो जीरो कब होगा, तो पिच जो होता है वो जीरो तब होगा जब वी कॉस थीटा हमारा क्या हो जाए, जीरो हो जाए, यानी थीटा क्या हो जाएगा हमारा 90 डिग्री, ठीक है। इस केस में क्या होगा, हमारा वेलोसिटी we होगा और magnetic field जो होता है इसके परपेंडिकुलर एंगल होगा 90 डिग्री, ठीक है। तो जो हमारा फोर्स होगा, ठीक है, वो क्या होगा हमारा V cross B into the plane होगा, कुछ ऐसा। और इस केस में क्या होगा, ये पार्टिकल जो होगा हमारा, ठीक है, इस केस में आ, ये मूव करेगा सर्कल में, ठीक है। जब एंगल जो होगा magnetic field और वेलोसिटी में 90 डिग्री पे होगा, ठीक है, तो पार्टिकल जो रहेगा हमारा यहाँ पे ये वाई एक्सिस है, ठीक है, ये हमारा माइनस जेड है, तो यहाँ पे ये मूव करेगा यहाँ पे देखिए सर्कल में, ठीक है, फोर्स लगेगा सेंटर की ओर विथ वेलोसिटी we move करेगा, ठीक है। लेकिन अगर इसका वी कॉस थीटा जीरो ना हो, कुछ एंगल हो बीच में, ठीक है, एंगल थीटा हो, तब ये मूव करेगा helical path में। तो ये जो पाथ हमारे यहाँ पे है ये क्या है, हेलिकल, ठीक है। इसके लिए बस कंडीशन क्या है हमारा आ, कि वी कॉस थीटा हमारा जीरो ना हो, ठीक है। इसकी कंडीशन है कि हमारा वी एक्स जो होता है जीरो ना हो, यानी v cos theta is not equal to zero, ठीक है। और वी तो हमारा जीरो है नहीं, ठीक है, तो यानी ये जीरो नहीं होना चाहिए, यानी कि theta should not be equal to 90 degree, ठीक है, कुछ एंगल पे होना चाहिए, और यानी कुछ हमारा जो होता है वेलोसिटी कुछ ऐसा होना चाहिए, मतलब ये हमारा वेलोसिटी है और हमारा magnetic field कुछ बी, कुछ एंगल थीटा, ठीक है। इस केस में ये फॉलो करता है एक पाथ, ठीक है, यानी स्प्रिंग, एक स्प्रिंग टाइप का पाथ फॉलो करता है कुछ ऐसा, जिसे हम बोलते हैं helical path. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।